Hey guys, welcome to coding sense. आज बात करेंगे Memoization के बारे में। मतलब मुँह ही नहीं खुल रहा, कैसे बोलूँ। बेसिकली कुछ नहीं, ये caching का कॉन्सेप्ट है, यानी कि यहाँ पे छोटी सी डेफिनेशन पेस्ट की गई है। अगर इसको समझने की कोशिश करेंगे हम, थोड़ी सी कष्ट होगी लेकिन हाँ, और बोलने में मुझे कष्ट हो रही है तो मेरे बदले आप ही बोलिए। Memoization अजीब सा है। सो बेसिकली यहाँ पे ये बोलता है ना कि memoization is optimization technique, ठीक है, ओके, यानी ऑप्टिमाइज़ करने वाली टेक्निक है that makes application more efficient and hence faster. अच्छा, सो ये एक टेक्निक है जिसको बेसिकली ऑप्टिमाइज़ करने के लिए यूज़ होती है, जिससे कि आपकी एप्लीकेशन फास्ट हो जाती है। ये था काफ़ी छोटा सा, मतलब है ना। तो यह इसको थोड़ा अगर अच्छे से समझना हो तो let's say कि ये मैं हूँ, ठीक है। अब मैं, अब मैंने एक इंसान को बोला कि भाई तुम इस घर का देख रेख करो, ठीक है। मैं तुमसे जब भी पूछूं कि कौन सी चीज़ कहाँ है तुम बताना, ठीक है। ये इंसान गया इस घर में, अच्छा सारी चीज़ देख लिया, सब चीज़ सही है। अब मैंने पूछा कि कार की चाबी किधर है, ठीक है। ये क्या गया, इसने बोला कि मुझे याद नहीं, मुझे देखना पड़ेगा। तो इसने क्या देखा, कार की चाबी टेबल पे है, ठीक है। तो इसने मुझे रिप्लाई किया टेबल पे है, ठीक है। मैंने बोला ओके। मैंने इसे दोबारा पूछा कार की चाबी किधर है, तो ये क्या बोल रहा है, ठीक है। ये फिर से गया देखने कार की चाबी किधर है, किधर है। इसके पास अपनी मेमोरी नहीं है, मतलब गजनी है अभी एग्जाम्पल के लिए। ये नॉर्मल है, मैं तेज़ इंसान हूँ, वैसे नहीं हूँ, लेकिन इसको अभी इस नंबर टू को मान लो, ये नंबर वन में हूँ, नंबर टू, नंबर टू जो है वो गजनी है, ठीक है, इसकी याददाश्त कमज़ोर है। अब मैंने वापस पूछा भाई चाबी किधर है कार की, वैसे मेरे पास कार नहीं है तो साइकिल बोलता हूँ, साइकिल की चाबी किधर है, तो इसने बोला टेबल, पहले फिर से गया घर के अंदर, देख रहा देख रहा नहीं मिल रहा, ओके हाँ याद आया, पहले इसने कहाँ देखा था, टेबल पे, तो इसने बोला टेबल पे, मैंने बोला ओके। मैं बोला स्कूटर की चाबी किधर है भाई, ये भी नहीं लेकिन अभी के लिए मान लेते। तो फिर ये घर के अंदर गया, ये बोला कि ओके फ्रीज के ऊपर है, इसने मुझे रिप्लाई किया फ्रीज के ऊपर है, ठीक है, एफ आर आर ई जी। अब यहाँ पे देखिए, इवन दो ये चीज़ मैं सेम सेम ही पूछूँ, मैं फिर से बोलूँ टेबल की, सॉरी I mean मेरी बाईसाइकिल की चाबी किधर है, ये फिर से इंसान जाएगा घर में और ढूंढेगा, फिर बताएगा। ऑलरेडी हो सकता है इसने पहले वहीं पे देखी और मैंने हटाई नहीं, तो वहाँ पे हो सकता है, राइट। तो यानी इसको दोबारा देखने की ज़रूरत नहीं, ये अपने दिमाग में कहीं ना कहीं देख के बता सकता है। तो यहाँ पे जो बात आ रही है ना, यहाँ पे बात आ रही है caching की, ठीक है। Caching मतलब क्या होता है बेसिकली, या फिर आप क्या करते हो कि आप let's say in term of अगर इसमें हम caching, इस इंसान में caching इम्प्लाई इम्प्लीमेंट करेंगे तो इस इंसान को बोलेंगे कि ठीक है, अगर मैं जैसे कार की चाबी बोलूँ या जो भी यहाँ पे, तो तुम अगर तुम्हें टेबल पे मिली तो तुम यहाँ टेबल पे सेव कर लो।
ता, ताकि मैं नेक्स्ट टाइम जब तुम्हें पूछूँ कार की चाबी है तो तुरंत तुम अपने दिमाग में देख के बताओ कि टेबल पे थी, तुरंत। ये नहीं कि तुम फिर से घर पे जाओ। उसी तरह मैं अगर बोलूँ कि स्कूटर की चाबी किधर, तो लेट्स से अगर नहीं पता है तो ढूंढो, जब मिल जाए तो तुम बता दो कि हाँ फ्रिज पे रखी है, और उसको तुम दिमाग में भी सेव कर लो कि फ्रिज पे है। तो नेक्स्ट टाइम मैं जब पूछूँ कि भाई मेरी स्कूटर की चाबी कहाँ है, तो तुम बताओगे फ्रिज पे है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे क्या है, अपने दिमाग में मैपिंग कर रहा है, राइट। एक काइंड ऑफ क्या है, मैपिंग है, ये कौन सी चीज़ का है। तो नेक्स्ट टाइम मैं कैसे अगर पूछूँ तो ये बता देगा, ठीक है। अगर इसने बाईसाइकिल की पूछी तो मैं बोलूँगा टेबल पे, अगर इसने पूछा स्कूटर की चाबी किधर है तो मैं बोलूँगा फ्रिज पे। तो अब ये ढूँढने नहीं जाएगा, क्या करेगा, पहले इस हैश मैप में देखेगा या फिर इस ऑब्जेक्ट में देखेगा या फिर इस मैपिंग में देखेगा, और हाँ मिल गया तो तुरंत बताएगा यहाँ पे, अगर नहीं है तो फिर ढूंढेगा, फिर यहाँ पे डेटा सेव करेगा। तो काइंड ऑफ कैसा है कि अभी इंसान थोड़ा तेज़ हो रहा है, राइट। और ये कैसे तेज़ हो रहा है, यानी कि इफिशिएंट कैसे हो रहा है, मैपिंग करके, यानी मेमो memoization करके, यानी कि चीज़ों को याद रख के। अब हम क्या कर, अगर इसी को आप एप्लीकेशन यानी कंप्यूटर एप्लीकेशन के टर्म में देखेंगे तो हम ऐसे मान सकते हैं कि अब अगर लेट्स से मैं मैं बोलूँ ऐड विथ फाइव, ठीक है, मेरा कहने का मतलब, या फिर मैं कहूँ ऐड विथ फिफ्टी, ठीक है, ये फंक्शन है मेरा कॉन्स्ट, ठीक है। और ये क्या करता है, पैरामीटर लेता है कि फिफ्टी के साथ क्या ऐड करना है, मैंने बोला नम, ठीक है, और ये नम प्लस फिफ्टी करता है, ठीक है। अब ये देखिए, मैं अगर इसको कॉल करूँ ऐड विथ फिफ्टी और मैं यहाँ पे दस ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे दस कर रहा, कितनी जितने बार भी कर रहा हूँ क्या रिजल्ट मुझे देगा दस, ठीक है, दे रहा है, ठीक है, फिफ्टी के साथ दस सिक्सटी हो रही है, लेकिन इतने बार ही कैलकुलेशन कर रहे हैं, यानी कि लेट्स से यहाँ पे मैंने नम के जगह यहाँ पे बड़ा सा नंबर दे दिया, तो ये ऐड करेगा, राइट, इन सब चीज़ों को, है ना, ये इतनी बड़ी नंबर को ऐड करेगा। अब जितना बड़ा नंबर उतना कैलकुलेशन में टाइम लगेगा, लेकिन हमारी सीपीयू, मेरा थोड़ा अच्छा खासा सीपीयू है, मतलब तो जल्दी हो जा रहा है अभी, क्या बोले, और इसीलिए हमें पता नहीं चल रहा। लेकिन मानिए कि आप बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग चीज़ है तो उतना बार ये टाइम लेगा, राइट। तो इसको हम कैसे तेज़ बना सकते हैं, यानी इफ़िशिएंट कैसे बना सकते हैं, अभी ये नहीं है। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे हम यूज़ करने वाले हैं memoization, ठीक है, सॉरी शक्तिमान। अब यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, इसको तेज़ बनाने के लिए लेट या कॉन्स्ट करते हैं, यहाँ पे हम रखेंगे कैश, या फिर आप बना लो लुकअप, ठीक है, कुछ भी बना लो। अब यहाँ पे ऑब्जेक्ट मेंटेन करेंगे। अब यहाँ पे कॉन्स्ट, यहाँ पे लिख रहा है स्मार्ट ऐड विथ फिफ्टी, ये तो स्मार्ट है ना मेथड, तो सॉरी फंक्शन, तो मैं स्मार्ट लिख रहा हूँ यहाँ पे। अब ये क्या कर रहा है यहाँ पर कि ये जो फंक्शन है ये फर्स्ट टाइम पहले क्या करेगा, चेक करेगा इफ़, ठीक है। तो ओवरऑल आइडिया क्या है, ये पहले चेक करेगा रिजल्ट, अगर इसके पास ऑलरेडी है तो वही रिटर्न कर देगा, नहीं है तो फिर क्या करेगा, ऐड करेगा, फिर रिजल्ट लुकअप में सेव करेगा और फिर हमें रिजल्ट रिटर्न करेगा। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पहले यहाँ पे हम चेक करेंगे इफ़ नम, ठीक है, जो भी नंबर आ रहा है इन लुकअप, ठीक है, क्या ये की इस ऑब्जेक्ट में है, अगर है तो हम क्या करेंगे, इस ऑब्जेक्ट यानी लुकअप जो हमारा है ऑब्जेक्ट है उसका ये नम रिटर्न कर देंगे, ठीक है। इन द सेंस अगर आप यहाँ पे देखना चाहेंगे तो मैं कैसे सेव कर रहा हूँ, अब एक, एक बार देख लेते हैं पहले यहाँ पे, फिर उस पर देखेंगे। अगर नहीं है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, हम लुकअप, ठीक है, के अंदर एक की बनाएंगे, नया की जो हमें नंबर आ रही है, और फिर हम उस पर क्या रिजल्ट सेव करेंगे, यानी कि हम इस पर क्या सेव करने वाले हैं, बेसिकली ये जो नम प्लस फिफ्टी है ये सेव करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, ये अगर मैं कॉल करता हूँ स्मार्ट ऐड विद फिफ्टी, और अब लेट्स से इसको मैं मूव करता हूँ कंसोल लॉग के अंदर। अब मैं यहाँ पे ये वैल्यू देता हूँ, लेट्स अभी के लिए मैं छोटा सा वैल्यू देता हूँ हंड्रेड, ठीक है। तो ये क्या आउटपुट देगा, एक बार मैं ना इसको कमेंट आउट कर देता हूँ, सीपीयू ऑलमोस्ट रो, रोने लगेगा फालतू का, जब यूज़ में नहीं है तो फिर क्या है। अब यहाँ पे मैं आया तो ये अनडिफाइन दे रहा है, देना भी चाहिए, क्यों, क्योंकि यहाँ पे मैं कुछ रिटर्न नहीं कर रहा। जब रिटर्न नहीं करता हूँ फंक्शन से तो अनडिफाइन देता है, ये तो होगा ही नहीं, क्यों, क्योंकि फर्स्ट टाइम मेरा ऑब्जेक्ट खाली है, है ना। तो बेसिकली मैं क्या कर रहा हूँ, लेट्स से मैंने नम दिया, यहाँ पे क्या दिया हंड्रेड, तो हंड्रेड मेरा की रहेगा और हंड्रेड के साथ जो फिफ्टी ऐड होगी, यानी कि फिफ्टी प्लस हंड्रेड जो ऐड होगा वो रिजल्ट इस पर सेव हो जाएगा, यानी यहाँ पे क्या सेव होगा, वन फिफ्टी सेव हो जाएगी, ऐसे करके, यानी ये मेरी की, ये वैल्यू। अब इसको पता है कि मैंने क्या बोला सौ, तो बताएगा हाँ मेरे पास रिजल्ट है वन फिफ्टी, ये ले लो, मुझे बार बार ऐड नहीं करना। तो यहाँ पे वही चीज़ है जो मैंने आपको यहाँ पे example में बताया था जब मैं स्कूटर की चाबी और बाईसाइकिल की चाबी पूछ रहा था। अब ये मैं रन करूँगा तो अब ये रिटर्न यहाँ पे करना पड़ेगा। तो रिटर्न मैंने क्या किया, बेसिकली जो रिजल्ट है वो किया, तो रिजल्ट ऑलरेडी यहाँ पे मैंने सेव कर लिया ना इस पर। अगर मैं लुकअप का अगर जो नंबर दे रहा हूँ तो मुझे रिजल्ट आएगी, है ना। अब मैं अगर देखूँगा तो वन फिफ्टी मिलती है, क्यों, क्योंकि लुकअप के अंदर मेरा क्या है ऐसे सेव है, जो जस्ट हमने वही बात किया था। सो हंड्रेड है, राइट, और इसका आउटपुट और इसका वैल्यू क्या है फिफ्टी। तो अब मैं अगर कितने बार भी करूँगा तो ये कैलकुलेट नहीं करेगा, क्यों, क्योंकि ऑलरेडी इसके लुकअप में यानी इसके अब दिमाग में है। तो हमने क्या कर लिया, चीज़ें कैश कर लिया, ठीक है। अब मैं और एक काम करता हूँ, अब मैं यहाँ पे दो सौ देता हूँ तो टू फिफ्टी आना चाहिए, राइट, ये होगा।
250 आया। और अगर मैं लुकअप देखूँ तो अब लुकअप में नया डेटा सेव हो गया। अब मैं कितने बार भी रन करूँ ये ऐड नहीं करेगा, राइट। सो यहाँ पे हमने क्या कर लिया, हमने यहाँ पे कैलकुलेशन वाली चीज़ बचा ली है, राइट। सो यहाँ पे आप क्या हो रहा है, कैलकुलेशन हो रहा है ना, कैलकुलेशन लिख दिया क्या मैंने, कैलकुलेशन हो रही है। अब लेट्स से बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग होता, या एग्जांपल अगर टाइम टेकिंग होता, ठीक है, तो कितना टाइम बचा लिया हमने, है ना, अगर ये टाइम टेकिंग होता तो, है ना। एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये लिख देंगे not available, not found will take time, ठीक है, ऐसे ये बताएगा कि टाइम ले रहा। अब मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ तो फर्स्ट टाइम टाइम लिया, सेकंड टाइम टाइम लिया, राइट। अब लेकिन डेटा सेव हो गया, लेकिन अब मैं दोबारा कॉल करूँगा तो ये आपको दोबारा देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। अब मैं इतने बार कॉल कर दिया, अब ये मैसेज आपको एक दो ही बार देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि एक बार हंड्रेड, एक बार टू हंड्रेड, बाकी नीचे की चीज़ें सेम है तो उसके पास लुकअप में रहेगा। सो ये देखिए हमें क्या देखने को मिला, एक बार वन फिफ्टी के लिए, एक बार टू फिफ्टी के लिए। अब इसके पास लुकअप में ऑलरेडी है डेटा, तो अब यहाँ से उठाएगा। अभी क्या करेगा, अगर मैंने बोला कि भाई मुझे हंड्रेड हंड्रेड ऐड करना है, ठीक है, तो हंड्रेड जैसे मैंने पास किया तो इसमें नम आया, ठीक है। लेट से मेरा नम क्या था, हंड्रेड था, इसने यहाँ से क्या उठाया, नम उठा लिया, राइट, और यहाँ वन फिफ्टी दिया। लेट से मैंने बोला दो सौ ऐड करना है तो टू फिफ्टी, मैं बोला तीन सौ ऐड करना है तो बोलता अनडिफाइन। क्यों? क्योंकि तीन सौ अभी तो मैंने कभी दिया ही नहीं। यानी कि ये स्मार्ट इसलिए है क्योंकि इसको जो पहली दी चीज़ें हैं, राइट, वो अपने पास स्टोर कर ले रहा है ताकि इसको दोबारा ना करना पड़े, और वही चीज़ देता है। अब देखिए सिंपल सा चीज़ है ना कि आप सौ में पचास चाहे दस पर ऐड करो, चाहे अमावस की रात को पूरे हवन करते हुए पाँच सौ बार रन करो, रिजल्ट तो वही आने वाला है ना, है ना। नहीं तो फिर हम चाँद पे नहीं जा पाते और मार्स पे। तो यानी सौ प्लस पचास एक सौ पचास। अब ये चीज़ जब सेम है तो कैसे करना जरूरी है, राइट। तो यहाँ पे इसने कैसे कर लिया और इसीलिए ये दो ही बार अब टाइम टेक लेता है यहाँ पे, ठीक है। एक बार 150 के लिए लिया, एक बार कैलकुलेट कर लिया, 150 सेव कर लिया। अब जब नेक्स्ट टाइम, सॉरी मतलब 100 के लिए, तभी तो 150। अब जब नेक्स्ट टाइम 100 जितने बार भी आए ये 150 कैश से दे रहा है क्योंकि कैश में है, ठीक है, यानी कि मैप में है, लुकअप में है। सो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि वो इंसान अब कैसे तेज़ बन गया है ना। अब इसी तरह बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको आप ऑप्टिमाइज़ कर सकते हो। ये बेसिक एग्जाम्पल था। अब यहाँ पे एक देखने वाली क्या चीज़ है कि ये चीज़ तो हमने क्या ना बाहर रखा है, ठीक है। अब इसको ऊपर मैं हटा देता हूँ। ये चीज़ बाहर है, कोई बंदा आया और लुकअप को उसने चेंज कर दिया तो लेट से मेरा मन, मुझे गुस्सा आया और या फिर मेरा दोस्त आया, उसने लुकअप, ये कॉन्स्ट है तो ठीक है, लेकिन अगर आप लेट लिखे होते या फिर उसने क्या किया एडिट कर दिया, चलो वेरिएबल नेम नहीं रखेगा, उसने लुकअप रखा, उसने बोला कि अब तुम जैसे ही हंड्रेड बोलोगे ना तो मैं क्या रिटर्न करूँगा, नौने पाँव, ठीक है, पौने नौ को मैं नौने पाँव बोलता हूँ, तो अब ये रिटर्न करेगा। अब देखिए अगर मैं इस पर जाऊँ ना तो ये क्या रिटर्न करेगा, जब भी मैं हंड्रेड पास कर रहा हूँ, नौने पाँव, इवन दो टाइम लेके भी नौने पाँव ही बना इसने, तो नौने पाँव नौने पाँव आ रहा है, मतलब मतलब ये क्या किसी ने चेंज कर दिया और अब मेरी Caching बिगड़ गई। अब यहाँ पे सबसे अच्छी क्या बात है कि इसको जनरली बाहर ना रख के अंदर रखेंगे, ठीक है, ताकि कोई मुझे चेंज, कोई इसे चेंज नहीं कर पाए। यानी कि बेसिकली अब हम बात करने वाले हैं सिक्योरिटी के बारे में, तो इसको हम मूव करते हैं इसके अंदर। अब जैसे ही मूव इसके अंदर करेंगे इसका मूव बन जाएगा। क्यों? क्योंकि भाई अब ऐसा तो कोई वेरिएबल नहीं है बाहर, राइट, यहाँ कोई वेरिएबल नहीं है, जो था यहाँ पे ही है। सो बेसिकली अब इसको कुछ नहीं मिलेगा, तो ये नॉन पाव बिगड़ गया, ख़त्म। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आएगी, अभी देखिए ना, इसलिए एरर आई थी लुकअप is not define. अभी देखिए ना, ये बार बार कैलकुलेट कर रहा है ना, not found, not found, not found, her bar not found आ रहा है। ये इसलिए आ रहा है, अब यहाँ कैश, Caching से नहीं ले पा रहा है क्योंकि जितने बार मैं ये फंक्शन कॉल करता हूँ ये इसको ओवरराइट कर देता है। यानी कि जो इसके पास, यानी एक, एक जब भी एक गजनी स्मार्ट बनने की कोशिश करता है उसको वापस ये फंक्शन रन करके गजनी बना देते हैं। तो यहाँ पे ओवरराइट हो रही है, ठीक है। अब आपको पता चल रहा होगा कि अब यहाँ पे हम क्या पावर ऑफ क्या यूज़ करने वाले हैं, बस अपना फेवरेट आने वाला है क्लोज़र, राइट। अब ये कैसे करेंगे? क्लोज़र के लिए सिंपल सा क्या चाहिए, हमें कोई चीज़ अगर मेमोरी में रखनी है तो एक मेन फंक्शन होना चाहिए, ये मैंने बोला आउटर, ठीक है, और इसके अंदर एक और फंक्शन होना चाहिए जिसका नाम इनर, नेस्टेड होना चाहिए, ठीक है, ये चीज़। अब अगर आप इस फंक्शन को रिटर्न करते हो तो अग, और लेट्स से यहाँ पे मैंने आ, कुछ लुकअप रखा, ठीक है, और मैं यहाँ पे लुकअप यूज़ कर रहा। अब बेसिकली जैसे ये फंक्शन रन होगा एक क्लोजर क्रिएट होगा जिसमें कि आउटर को पॉइंट करेगा और इसके अंदर लुकअप वाली वेरिएबल रहेगी। यानी कि अब इसको कोई चेंज नहीं कर सकता, राइट, क्योंकि अब ये कहाँ पे प्राइवेट बन गई है ना, और ये कहाँ पे रहेगा, क्लोजर में रहेगा। सो बेसिकली हम यही चीज़ यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। अब ये आउटर फंक्शन, ये मेरा इनर फंक्शन, ठीक है। अब इनर फंक्शन यूज़ कर रहा है आउटर फंक्शन के वेरिएबल को, तो ये कहाँ पे जाएगा, जाहिर सी बात है क्लोजर में जाएगा। और क्योंकि ये फंक्शन रिटर्न कर रहे हैं तो ये फंक्शन बोलता है कि अब फंक्शन का यहाँ मन नहीं रन होने का, ये बोलता है कि मैं तो बाहर रन होऊंगा, ठीक है। तो जब आउटर कोई कॉल करेगा तो उसको वैल्यू नहीं मिल के क्या वैल्यू के जगह क्या मिलेगी, फंक्शन मिलेगी, और फिर इस फंक्शन को रन करेगा तो उसको लुकअप का डेटा मिल जाएगा, ठीक है। अब इसको हम यहाँ पे इम्प्लीमेंट करने वाले, बहुत स्पेशल होने वाली है, मतलब मज़े दिलाने के लिए बोलते हैं। अब यहाँ पे हमें क्या लिखना है, ठीक है, फंक्शन, ओके, ये। अब इस फंक्शन को हमें रिटर्न करना है, क्यों? क्योंकि हमें इसको एक्सेस करना है बाहर, और नीचे वाले कोड को हम उठाकर इसमें रख देंगे, कोई चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। आप देख रहे हो है ना, सब चीज़ सेम रहा। अब कैसा है कि ये मेरा अवेलेबल कहाँ रहेगा, क्लोज़र में। क्यों? क्योंकि ये पार्ट है आपका आउटर वेरिएबल, आउटर फंक्शन का, है ना। और ये चीज़ें जब रिटर्न हो जाएगी तो अवेलेबल होगी क्लोज़र में। अब ये चीज़ ऐसे ना लिख के हम क्या लिखेंगे, इसको लिखने का तरीका क्या रहेगा, स्मार्ट ऐड विथ फिफ्टी, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, const smart add with fifty function, ठीक है। अब मैंने इसको कॉल किया और मैंने इस यहाँ पे एक बार इनिशियलाइज़ कर लिया, यहाँ पे मैं इसका नाम देता हूँ, इनिट कर देता हूँ, मतलब इनिशियलाइज़ कर रहे हैं स्मार्ट ऐड विथ फिफ्टी, ठीक है। ये चीज़ एक इंस्टेंस क्रिएट कर लिया। अब मैं क्या करूँगा, कंसोल लॉग और इसके अंदर मैं हंड्रेड दूंगा तो इसका रिजल्ट आएगा। मैं डर ही गया था, ये बोल रहा है नॉन पाव, मतलब सॉरी नैन बोल रहा है। रीज़न क्या है नैन का यहाँ पर कि यहाँ पर क्या हो रही है, रिफ्रेश करते हैं, ये मैंने हंड्रेड दिया और ये हंड्रेड यहाँ पे गया नम में, सही है ना। ये बेसिकली एक फंक्शन रिटर्न कर रही है, है ना, ये चीज़। ओके, इसको नम चाहिए, है ना। अब मैं नंबर यहाँ नहीं देना चाहता अब, क्योंकि मुझे, मैं देखिए ये नंबर मैं यहाँ इसलिए दे रहा था क्योंकि मेरे पास एक फंक्शन था जिसको एक वेरिएबल चाहिए था और उस पर वो कैलकुलेशन करके रिटर्न कर रहा था। अब मुझे क्या चाहिए, मुझे जो भी कैलकुलेशन कराना है इनर फंक्शन से कराना है, आउटर फंक्शन बस मेरा होल्ड करेगा क्या, लुकअप, यानी कि जो मेरा कैशे है। तो यहाँ पे मैंने ब्लैंक रखा। अब इस फंक्शन जो बेसिकली ये फंक्शन क्या है, यही तो है लाइन नंबर एट से लाइन नंबर फिफ्टीन तक का, राइट। ये फंक्शन मेरा ये है। अब इसको कोई वेरिएबल चाहिए, चाहिए होगा, तो ये यहाँ पे क्या एक्सेस करेगा, नम करेगा, है ना। अब ये नम करेगा और यहाँ पे ये, यहाँ पे ये चीज़ कैलकुलेट करेगा, और नहीं होगा तो कैश में रखेगा। अब ये कहाँ आउटर वेरिएबल में है, सॉरी आउटर फंक्शन के वेरिएबल में है डेटा, तो एक्सेस कर पाएगा। क्यों? क्योंकि क्लोजर पे अवेलेबल रहेगा। तो सिंपल सा, राइट। इसको उठा के हमने एक फंक्शन के अंदर इस लॉजिक को कैलकुलेशन जो भी लॉजिक है उसको हमने मूव किया एक फंक्शन के अंदर और उसको रिटर्न कर दिया। अब मेरा इनर फंक्शन एक नंबर चाहिए, आउटर फंक्शन को कुछ आर्गूमेंट नहीं चाहिए, ठीक है। तो आर्गू तो मैंने आउटर फंक्शन कॉल किया, इसने रिटर्न किया इनर फंक्शन, और बेसिकली यही चीज़ तो है मेरा यहाँ पे। अब इसको चाहिए क्या आर्गूमेंट, तो मैंने दिया सौ। अब ये देखिए एक सौ पचास रिटर्न कर रहा है। फर्स्ट टाइम इसने इसके पास नहीं था, अब इसके पास लुकअप में आएगा। यहाँ पे आप देख पाओगे, नहीं देख पाओगे, क्योंकि वो चीज़ अब बाहर नहीं है ना, इसीलिए। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसको रिपीट करूँगा दो तीन चार बार। अब ये देखिए रिफ़्रेश किया, एक बार इसको कैलकुलेशन करना पड़ा और इसने लुकअप में रख लिया, फिर उसके बाद कभी नहीं किया, राइट। उसके बाद टाइम नहीं लगा। सेम अगर मैं इसको कॉपी करता हूँ और मैं इसको चेंज करके करूँगा, let's say randomly करता हूँ 200, इसको करता हूँ 200, इसको करता हूँ 200, ठीक है। सो मैंने चेंज कर दिया। अभी देखिए ये जब मैं 200 दिया यहाँ पर ना ये चीज़, तब इसने एक बार टाइम लिया क्योंकि उसके पास नहीं था, लेकिन एक बार 250 स्टोर कर लिया तो उसके बाद 250 आया पर कोई इसका ये नहीं आया, राइट। अगर मैं इसके बाद कितनी बार भी 250, 250 का दे दूँ, सॉरी 200 दे दूँ, तो अपने कैशे में से देगा, राइट। सो यहाँ पे हमने देखा पावर ऑफ क्लोजर। तो ये देखिए जितनी भी 250 दिख रही है किधर से आ रहा है, इसके कैशे में से आ रहा है, है ना। इसने दो ही बार कैलकुलेशन किया, क्यों? क्योंकि इसको दो बार ही वैल्यू नया मिला, पहली बार 100, सेकेंड टाइम नया क्या मिला 200 नहीं था कैशे में, तो इसने क्या किया, क्या 200 है लुकअप में यानी कैशे में, ये बेसिकली क्या चेक करता है कि डेटा है क्या लुकअप में, ठीक है, यानी की है क्या, तो 200 है क्या, नहीं है, तो इसने क्या किया, इसने रिटर्न किया। इसने पहले क्या किया, सॉरी अगर है तो रिटर्न करेगा, नहीं है तो यहाँ सॉरी कंफ्यूज हो गया था, I am so sorry. So basically यहाँ पे क्या, अगर है तो वो वही चीज़ रिटर्न कर देगा, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे क्या लुकअप का अगर आपने 100 दिया तो 100 देगा तो क्या आएगा उसका 150 अगर कैलकुलेशन है तो वो आ जाएगा और यहाँ से रिटर्न कर देगा, नहीं है तो कैलकुलेट करेगा और यहाँ पे ये चीज़ रिटर्न कर देगा, जो भी लुकअप का लेट्स से 100 तो 150 रिजल्ट है, राइट। सो आई होप आपको ये समझ में आया होगा ये, और इसको इसी के साथ रैप अप करते हैं। Thank you so much for watching. I hope आपको ये समझ में आया होगा। Memoization मैं अभी तक नहीं बोल पाया, लेकिन अगले वीडियो में मिलते हैं एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। Thank you so much, bye bye.